गोरी कव्वी और कालू कौवे का जंगल में चाय का ठेला था। वो दोनों पति पत्नी सारा दिन चाय बेचा करते। थकी हारी माही चील अपना ऑटो खड़ा करती है और कौवों के पास जाती है। कौवी और कौवे, एक कप चाय दो और पत्ती थोड़ी तेज रखना, सर में बहुत दर्द हो रहा है। जादू है माही चील मेरी चाय में, एक घूंट पियोगी तो तुरंत सर का दर्द दूर हो जाएगा। जब शाम को कौवा और कौवी अपनी बचत का हिसाब लगाते तो उन्हें कुछ खास मुनाफा न होता। कालू, ये क्या, सारा दिन चाय बना बना कर मेरे पंख थक गए और बना सिर्फ पाँच सौ रुपए। इतने पैसों की तो मैं सुबह दूध पत्ती और शक्कर ही लाई थी।
गोरी, हमारा चाय का ठेला है, हम कोई सुनार नहीं है, दाल रोटी ही बचती है ऐसे काम में।
दाल रोटी दाल रोटी, थक गई हूँ मैं हर रोज दाल रोटी खा खा कर। रात को कौवा और कौवी अपने घर में लेटे हुए थे। कालू जी, तुम्हारे मामा जी के पास हर काम का कोई ना कोई उपाय होता है। तुम कल अपने मामा जी के पास जाओ और उससे पूछो कि हम चाय का मुनाफा कैसे बढ़ा सकते हैं।
हाँ, मेरा मामा जी बहुत चातुर है, उसके पास कोई ना कोई उपाय जरूर होगा।
सुबह हो जाती है। कौवा और कौवी दोनों अपने मामा जी के पास दूसरे जंगल जाते हैं। मामा जी, क्या करें, सारा दिन चाय बना बना कर थक जाते हैं, मगर शाम को कोई खास कमाई नहीं होती।
मामा जी, बहुत मुश्किल से दूध के पैसे ही पूरे होते हैं। <laughs> अपना पुराना काम शुरू करो भांजे, चाय में मिलाओ नींद की दवा और जिस पक्षी को पिलाओ रात को आराम से करो उसी के घर का सफाया। क्यों, कैसी लगी मेरी बात?
मामा जी, आपकी बात में दम है, मगर नींद की दवा हम कहाँ से लेंगे?
मामा जी है ना, और कहाँ से? लो, ये दवा नींद की है, जिस पक्षी के घर रात चोरी करना हो उसे चाय में मिलाकर इस दवा के दो कतरे पिला देना, सारी रात खर्राटे ले लेकर सोता रहेगा वो पक्षी। <laughs>
अपने मामा जी से चाय में मिलाने के लिए नींद की दवा लेकर कौवा और कौवी वहां से वापस होते हैं। कालू, वो तोता और तोती सबसे अमीर हैं इस जंगल में। हम सबसे पहले तोते और तोती के घर में चोरी करते हैं। कौवा और कौवी बात कर ही रहे थे कि तोता और तोती चाय पीने आ जाते हैं।
सुनो कौवे, दो कप चाय लगाओ गरम गरम, और हाँ, शक्कर थोड़ी ज्यादा और दूध भी डाल देना, अपने जैसी काली चाय ना बना कर दे देना।
मोटी चोंच वाले, तुझे तो मैं आज ऐसी चाय पिलाऊंगी कि सारी रात आंख नहीं खुलेगी तुम्हारी। गोरी मन ही मन में ऐसा सोचती है।
गोरी कौवी चाय बनाती है और नींद वाली दवा के दो कतरे उस चाय में मिला देती है। तोते चाय पीते हैं और घर चले जाते हैं। मिठू जी, कुंडी लगा देना, मुझे तो आज बहुत ज्यादा नींद आ रही है। हरियाली तोती बात करते करते ही सो जाती है और मिठू में भी कुंडी लगाने की हिम्मत ना थी, वो भी बिना कुंडी लगाए ही सो जाता है। आधी रात को कौवा और कौवी घर से निकलते हैं। वो सीधे तोते और तोती के घर आते हैं। <laughs> कालू कालू देखो तो, मोटी चोंच वाला बिना कुंडी लगाए ही सो गया, दरवाजा भी खुला है।
गोरी आहिस्ता बोलो।
दोनों कौवे तोतों के घर में घुस जाते हैं और अलमारी से सारा पैसा निकाल लेते हैं। वो तो सोई हुई तोती के गले से हार भी उतार लेते हैं, मगर तोते और तोती को कुछ खबर नहीं होने पाती। अपना काम दिखाने के बाद कौवा और कौवी चुप करके वहां से भाग जाते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। कालू कालू जी, पहले ही दिन पूरा पाँच हजार बचा है।
और और ये सोने का हार भी तो देखो।
कालू जी, अगर तुम बुरा ना मनाओ तो ये सोने का हार मैं अपनी छोटी बहन को दे दूं।
अभी तो शुरुआत है गौरी, हम इतने सोने के हार इकट्ठे कर लेंगे। मैं भी सोने का हार पहनूंगा और तुम भी। <laughs>
कौवा और कौवी अपनी पहली सफलता पर बहुत खुश थे। दूसरे दिन जब तोता और तोती बारह बजे के बाद सोकर उठते हैं तो वो घर का सामान बिखरा हुआ देखकर हैरान हो जाते हैं। मिठू जी, मिठू जी, मेरा सोने का हार, मेरा सोने का हार मेरे गले में नहीं है।
अलमारी भी तो देखो, अलमारी में पैसे भी नहीं है। हम लुट गए, कोई चोर सब लूट कर ले गया।
तोता और तोती रोने लग जाते हैं। कालू, आज उस मोटी आंखों वाली चिड़िया को अपना शिकार बनाते हैं।
गोरी, वो चिड़िया तो चाय पीने नहीं आएगी।
तुम चिंता ना करो, मैं उसे आवाज देकर मुफ्त में ही चाय पिला दूंगी। अब हमें चाय से कमाई की जरूरत नहीं, बस पक्षियों का चाय पीना बहुत जरूरी है। गोरी कौवी थोड़ी दूर बैठी चिड़िया के पास जाती है।
चिड़िया चिड़िया, वो मैना की बच्ची बहुत शरारती है। कल भी चाय छोड़कर चली गई और आज भी वो मेरे साथ मजाक कर गई।
गोरी बहन, आप उस मैना से चाय के पैसे पहले लिया करो।
चिड़िया, तुम आओ मेरे साथ और वो चाय का कप पी लो। मैं तो सुबह से चाय पी पी कर थक चुकी हूँ।
जरूरत तो नहीं है गोरी, मेरे पास पैसे भी नहीं है।
चिड़िया, शर्म करो, तुमसे पैसे कौन मांग रहा है? चला मेरे साथ और लगा ले दो घूंट।
चिड़िया गोरी के साथ जाती है। कौवे ने पहले से चाय में नींद की दवा मिला रखी थी। गोरी चिड़िया को चाय देती है और चिड़िया मजे मजे से वो चाय पी लेती है। अपने घर जाकर चिड़िया तो घोंसले में गिरते ही सो जाती है।
कौवा और कौवी ये जानते थे कि चिड़िया सो गई होगी, इसलिए वो तो रात का भी इंतजार नहीं करते। कौवे शाम को ही चिड़िया के घर आते हैं और लूट मार शुरू करते हैं। चिड़िया के संदूक से सारे पैसे, चिड़िया का नया लहंगा, चिड़िया के गहने कौवे सब लूट लेते हैं। कालू जी, चिड़िया की फ्रिज में देखो, कुछ खाने को है तो भोजन भी यहाँ से ही कर लेते हैं। फिर कौवा चिड़िया की फ्रिज से फल निकालता है और कौवे बड़े मजे से वो फल वहीं बैठकर खाते हैं। कालू जी, मामा जी ने तो चोरी का ऐसा उपाय बताया है कि कोई डर नहीं है अब चोरी करने का। लूट मार करने के बाद कौवा और कौवी आराम से अपने घर जाते हैं और सो जाते हैं। दूसरे दिन चिड़िया उठकर रोने लग जाती है। उड़ता हुआ कबूतर वहां आता है। कबूतर, कबूतर भैया, वो चोर इतने न डर हैं कि मेरी फ्रिज से फल भी निकाल कर खा गए और छिलके भी मेरे घर में ही फेंक गए।
पहले हुई तोते की चोरी, फिर हुई चिड़िया तुम्हारे घर। गहरी नींद आई थी दोनों को। इसका मतलब कुछ तो है, उन कौवों की चाय में कुछ तो है।
मैं समझी नहीं कबूतर भैया।
चिड़िया, धीरज रखो, मैं सब समझ गया हूँ।
कबूतर कौवों के चाय के ठेले के पास एक पेड़ में छुपकर बैठ जाता है। कालू जी, आज नींद की दवा पिलाएंगे मोटी बुलबुल को और कालू उस गंदी आंखों वाले कबूतर को पिलाकर उसके घर का सफाया करेंगे। कबूतर सब सुन रहा था और जैसे ही कौवे बुलबुल को चाय में वो नींद की दवा मिलाकर चाय पिलाने लगते हैं तो कबूतर सामने आता है।
चोर एक ना एक दिन पकड़ा ही जाता है।
क, क, कौन कौन चोर कबूतर? शर्म करो, यहाँ कौन चोर है?
अभी बताता हूँ।
फिर कबूतर पुलिस को फोन करता है। पुलिस आ जाती है और कबूतर पुलिस को सारी बात बताता है।
हम्म, कौवे और कौवी बहुत चातर बनते हो तुम। दो चार दिन जेल की दाल खाओगे तो अकल ठिकाने आ जाएगी।
फिर पुलिस कौवों को पकड़कर ले जाती है और कौवे सारी चोरियां वापस कर देते हैं। पुलिस कौवों को उल्टा लटकाकर खूब पिटाई करती है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आपका धन्यवाद। दूर किसी जंगल में एक चिड़िया और उसका पति लकड़ी का काम करते थे। वो गरीब लकड़हारे थे। वो दूसरे पक्षियों के घर बनाते और लकड़ी से कई और चीजें। वो ज्यादा अमीर तो ना थे, परंतु उनका अच्छा गुजारा हो रहा था। एक दिन एक कौवा और कौवी उनके पास आते हैं। लकड़हारे जी, हमें अपना घर बनवाना है, कितने में बना कर दोगे घर?
दूसरे पक्षियों से तो हम पूरे सौ रुपए लेते हैं, परंतु आपसे पचास ही लेंगे, क्योंकि आप हमारे पुराने जानने वाले हैं। आप पैसे जितने चाहे ले लेना, परंतु हमारी एक शर्त है।
जी जी बताएं, आपकी क्या शर्त है? हम घर बनाने के लिए लकड़ी अच्छी सी लगवाएंगे। हम अभी जंगल से लकड़ी लेने जा रहे हैं, आप हमारे साथ ही चलें। जो लकड़ी आप पसंद करेंगे हम उसी लकड़ी से आपका घर बना देंगे। फिर वो ऐसा ही करते हैं। कौवा और कौवी उन लकड़हारे पक्षियों के साथ घने जंगल में जाते हैं। चिड़िया का पति एक अच्छा मोटा सा पेड़ देखकर कौवे से कहता है,
सेठ जी ये पेड़ ठीक है, इस पेड़ की लकड़ सबसे अच्छी होगी। हाँ, मुझे भी ये पेड़ ही ठीक लग रहा है, आप इसे ही काट लें।
फिर वो लकड़हारा पक्षी अपना कुल्हाड़ा चलाता है। वो जैसे ही अपना कुल्हाड़ा उस पेड़ पर चलाता है तो उस पेड़ में से एक आवाज आती है,
मैं एक अच्छा पेड़ हूँ, आप मुझे ना काटना, बदले में आप जो मांगोगे मैं दूंगा।
ये देख वो सब तो हैरान हो जाते हैं।
कालू जी, ये तो इस लकड़हारे के हाथ बड़ा खजाना लग गया है।
पेड़ जी, हमें कुछ नहीं चाहिए, बस हमें एक नया कुल्हाड़ा दे दें। हमारा कुल्हाड़ा पुराना हो गया है, अब इससे हमें लकड़ियाँ काटने में बहुत मुश्किल होती है।
और बदले में आप मुझे अपना पुराना कुल्हाड़ा दोगे।
ऐसा कहते हुए वो पेड़ उन्हें एक नया और बहुत तेज धार वाला कुल्हाड़ा दे देता है और उनका पुराना कुल्हाड़ा ले लेता है।
लकड़हारे, हमें कोई काम याद आ गया है, हम फिर आएंगे आपके पास घर बनवाने।
ऐसा कहते हुए कौवा और कौवी वहां से चले जाते हैं। ये कौवा और कौवी तो ऐसे ही हमें तंग करने आ गए थे।
चलो इसी बहाने हमें अपना काम करने के लिए एक नया और अच्छा कुल्हाड़ा मिल गया। कालू जी, आप ऐसे ही आ गए वहां से, अब घर का क्या करना है? तुम भी बुद्धू ही हो, अब हमारा घर बनाएगा वो जादुई पेड़। वो लकड़हारे वहां से चले गए होंगे, अब मैं जाता हूँ और उस जादुई पेड़ से घर मांगता हूँ।
ऐसे कौवा वापस जंगल में जाता है और जंगल में जाकर उसी पेड़ पर कुल्हाड़े से वार करता है।
ना ना, आप मुझे ना काटें, बदले में जो आप मांगोगे मैं दूंगा। मुझे एक सुंदर सा पक्का घर चाहिए और बदले में आप मुझे दोगे अपनी पत्नी।
ये सुनकर कालू थोड़ी देर के लिए कुछ सोचता है।
हम्म, पत्नी पत्नी तो फिर से मिल जाएगी, मैं ये मौका जाने नहीं दूंगा। मुझे स्वीकार है, आप ले ले मेरी पत्नी।
कालू, आप जाएं उसी पेड़ पर जहां आप रहते हो, सुंदर सा घर बन गया है। वाह वाह, ये घर तो सच में बहुत सुंदर है। अब मैं कोई अच्छी सी कौवी देखकर दूसरी शादी कर लूंगा।
कुछ दिनों बाद कालू फिर से पेड़ पर जाकर वार करता है।
कौवे, तुम फिर आगे, अब क्या लेना है? मुझे ढेर सारा खजाना और एक हवाई मोटर चाहिए, और बदले में तुम दोगे मुझे अपनी टांगें।
कौवा एक बार तो परेशान होता है, परंतु तुरंत बोलता है,
ले ले मेरी टांगें, मेरी टांगें ले ले, हवाई मोटर मिल जाएगी और मेरे पंख भी हैं, मुझे इन टांगों की कोई जरूरत नहीं है।
फिर वो पेड़ कौवे को ढेर सारा खजाना और एक हवाई मोटर देता है और बदले में कौवे की टांगे ले लेता है। कौवा सारा खजाना हवाई मोटर पर रखता है और घर चला जाता है। वो तो पूरे जंगल में अमीर पक्षी बन गया था। बड़ा आलीशान महल जैसा घर, सोना और ढेर सारे हीरे।
मैं टांगों के बिना जी सकता हूँ, परंतु इस मालो दौलत के बिना जीना बहुत मुश्किल है।
अभी कुछ ही दिन गुजरते हैं कि कौवे के मन में विचार आता है,
मैं क्यों ना पत्नी भी उस जादुई पेड़ से ही ले लूं, बदले में जो मांगेगा मैं दे दूंगा।
ऐसा सोचते हुए कालू कौवा अपनी हवाई मोटर में बैठकर फिर से उस जादुई पेड़ के पास जाता है। वो कुल्हाड़ा चलाता है और पेड़ पूछता है,
अब क्या लेना है? मैं नहीं काटूंगा आपको, अगर आप मुझे एक नई और सुंदर सी पत्नी दे दें, और बदले में दोगे तुम मुझे अपनी आंखें। आंखें आंखें ले लो, ले लो आंखें। मैं कौन सा आंखों से भोजन खाऊंगा, भोजन तो मैं अपनी चोंच से ही खाऊंगा।
फिर वो पेड़ एक सुंदर सी कौवी कौवे को दे देता है और कौवे की आंखें ले लेता है।
कोई फर्क नहीं पड़ता अगर मैं अंधा हूँ, अब आप मेरी पत्नी हो। मैंने अपनी आंखें देकर तुम्हें उस पेड़ से लिया है। अब जल्दी से मुझे मेरी हवाई मोटर में बैठाओ और जंगल में सबसे बड़े घर में ले चलो।
वो कौवी ऐसा ही करती है।
आपने अपनी आंखें दे दी, टांगें दे दी, इतना लालच ठीक नहीं। जो जिंदगी आप जी रहे हैं, शायद कोई भी ऐसे जीना नहीं चाहता। पत्नी जी, मेरे पास सब कुछ है, नौकर चाकर हैं, घर है, धन दौलत है, मुझे किसी की जरूरत नहीं है। मुझे ये सब कुछ चाहिए था जो मिल गया, और तो और अब तो मुझे पत्नी भी मिल गई। अब तो केवल एक ही इच्छा है। अभी भी कुछ लेना है उस जादुई पेड़ से?
बस एक चीज लूंगा और फिर कभी नहीं जाऊंगा उस जादुई पेड़ के पास।
फिर कुछ दिन बाद कौवा अपनी पत्नी से कहता है,
मुझे मेरी मोटर में बैठाकर उस जादुई पेड़ के पास ले जाओ।
वो ऐसा ही करती है।
अब तुम्हारे पास देने को क्या है? मैं आपसे ऐसी जिंदगी मांगता हूँ जिसे कभी मौत ना हो, और आप जो मांगो मैं दूंगा। तो फिर अपने पंख दो। ले ले, ना तो मैंने उड़ना है और ना ही इन पंखों से कोई काम करना है। आप ले मेरे पंख और मुझे हमेशा की जिंदगी दे दें।
फिर वो पेड़ कौवे को हमेशा की जिंदगी दे देता है और कौवा बिना टांगों, बिना पंखों और बिना आंखों अपने घर लौट आता है।
मैं ऐसे कौवे के साथ नहीं रह सकती जिसकी ना ही आंखें हैं, ना टांगे और ना ही पंख। तुम तो शक्ल से एक भिखारी लग रहे हो। हमेशा जिंदा रहूंगा, कभी नहीं मरूंगा। और ये मालो दौलत तुम्हारी भी तो है।
वो तो मेरी ही होगी अगर तुम यहाँ ना भी हुए तो। फिर उसकी पत्नी अपने नौकर को बुलाती है जो कौवे को उठाकर दूर जंगल में फेंक आते हैं। वो ना तो उड़ सकता था, ना देख सकता था और ना ही चल सकता था, परंतु उसकी सांसें चल रही थीं, जिसे वो हमेशा की जिंदगी कह रहा था। फिर उसका लालच उसे यहाँ तक पहुँचा देता है।
गंदम की फसल तैयार थी। जंगल के सभी पक्षियों को अपने अपने गंदम की फसल काटने की चिंता लगी हुई थी। ऐसे ही rano chidiya अपने पति के साथ अपनी फसल में बैठी थी। कुकू के पापा, इस साल तो हमारी गंदम की फसल बहुत अच्छी हुई है।
हमने मेहनत भी तो अच्छे से की थी।
मौसम का कुछ पता नहीं, न जाने कब बरसात शुरू हो जाए। अब हमें अपनी फसल जल्द से जल्द काटना होगी।
मम्मा, अब मैं बड़ा हो गया हूँ और इस बार मैं भी आपके साथ गंदम की फसल काटने में आपकी मदद करूँगा।
क्यों नहीं, मेरा बेटा अब बड़ा हो गया है और अब हमारी मदद करेगा।
रानो, आप कुकू को लेकर घर जाएं और मैं पास वाले जंगल के लोहार से दरंती लेकर आता हूँ। हम कल से ही अपनी फसल की कटाई शुरू कर देंगे।
और फिर rano chidiya और कुकू अपने घर लौट जाते हैं और पापा चिड़िया गंदम काटने के लिए नई दरंती लेने दूसरे जंगल चला जाता है। कालू जी, मैं तो आज अपने मेके जा रही हूँ, वहाँ मेला लगा हुआ है, मुझे दो दिन लग जाएंगे।
मम्मा, मम्मा मैं भी साथ जाऊंगा, मुझे भी मेला देखना है।
मेरा जग्गू तो मेरे साथ ही जाएगा, तुम्हारे लिए तो मैं जा रही हूँ।
गोरी, शर्म करो, कैसी बातें कर रही हो? हमारी गंदम की फसल पककर कटाई के लिए तैयार है। हमें कल से अपनी फसल की कटाई शुरू करना है। अगर फसल समय पर ना काटी तो फसल खराब हो जाएगी।
कालू जी, मैं बहुत लाड प्यार से पली बड़ी हूँ अपनी माँ के यहाँ, मुझसे नहीं होगी गंदम की कटाई।
तो फिर जग्गू को यहीं छोड़ जाओ, मैं अकेला ये सारा काम कैसे करूँगा?
कभी सोचना भी ना, मैं अपने जग्गू से इतने मुश्किल काम नहीं करवा सकती।
मम्मा, मम्मा, पापा मेरी तरफ घूर कर देख रहे हैं।
तुम उसे घूरने दो, अभी तक तुम्हारी माँ जिंदा है, अभी तुम्हारे खेलने के दिन है और तुम्हारा पापा तुम्हारे हाथ में दरंती देना चाहते हैं।
गोरी, अगर बरसात शुरू हो गई तो सारी फसल बर्बाद हो जाएगी, फिर भूखे मरेंगे हम सब।
तुम भी बुद्धू ही हो कालू, मेरे साथ चलो मेरे मैके वाले जंगल में। मेरे जीजा जी के पास गंदम काटने वाली मशीन है, हम उससे बात करते हैं, वो काट जाएगा हमारी गंदम। और फिर तुम देखना कैसे rano chidiya जैसे पक्षी आंखें फाड़ फाड़ कर देखेंगे जब मेरे जीजा जी मशीन से हमारी गंदम काटेंगे।
अगर सच में ऐसा है तो मैं चलता हूँ तुम्हारे साथ, लेकिन समय थोड़ा है, हमें जल्द से जल्द कुछ करना होगा।
मैं कौन सा झूठ बोल रही हूँ, तुम चलो मेरे साथ। और फिर वो सब अपनी पकी फसल छोड़कर दूसरे जंगल चले जाते हैं। कुकू के पापा, आप मुंह अंधेरे ही कुकू को साथ लेकर गंदम की कटाई पर निकल जाना। मैं आपके पीछे मीठे चावल बनाकर ले आऊंगी और फिर हम सब मिलकर गंदम काटेंगे।
मीठे चावल? मम्मा, मम्मा, मुझे तो मीठे चावल बहुत पसंद हैं।
मेरे बेटे, जितना मन चाहे खा लेना, मैं थोड़े ज्यादा ही बना लूंगी। गंदम की कटाई में तो भूख बहुत ज्यादा लगती है।
वो तो अच्छा हुआ मैं समय पर चला गया लोहार के यहाँ। वो बता रहा था कि उसके पास भी केवल कुछ ही नई दरंतियाँ बची हैं।
कुकू के पापा, गंदम तो कालू कौवे की भी तैयार है, क्या वो भी कल से कटाई शुरू कर रहे हैं?
जब मैं वापस आ रहा था तो वो सारा परिवार ही दूसरे जंगल जा रहा था। गोरी बता रही थी कि उसके जीजा जी की कोई मशीन है गंदम काटने वाली, वो तो अपनी गंदम मशीन से कटवाएंगे।
कुकू के पापा, फिर तो बहुत मजा आएगा गोरी और कालू को, उन्हें तो मेहनत करना ही नहीं पड़ेगी।
हमें मेहनत से डरना नहीं चाहिए, बल्कि मेहनत शौक से करनी चाहिए। वो तो डरते हैं मेहनत से, इसलिए भागे फिर रहे हैं मशीन के पीछे पीछे। अगर मशीन ना मिली तो फिर देखना उनकी सारी फसल खराब हो जाएगी।
और फिर रात हो जाती है और वो सब सो जाते हैं।
दीदी, कब तक आ जाएंगे जीजा जी? तुम्हारे जीजा जी अपनी गंदम काटने वाली मशीन ठीक करवाने गए हुए हैं, शाम तक तो लौट ही आएंगे। सबसे पहले हमारी गंदम काटनी है, आपने बताया है ना जीजा जी को? मैंने बताया था, वो जैसे ही वापस लौटेंगे सबसे पहले तुम्हारी ही गंदम काट कर आएंगे। शाम तक वो लौट तो आएंगे ना?
जरूर, वो जरूर लौट आएंगे।
मम्मा, मम्मा तो फिर हम शाम तक मेला देख लेते हैं, मुझे तो बड़े वाले झूले में बैठना है।
दीदी, हम फिर दिखा ही लाते हैं जग्गू को मेला और कल जीजा जी के साथ ही लौट जाएंगे। और फिर वो सब पास में ही मेला देखने चले जाते हैं। गोरी और जग्गू तो उस बड़े झूले में बैठकर बहुत खुश हो रहे थे और फिर वो नाव में बैठ जाते हैं। नाव तो कुछ ज्यादा ही तेज चल रही थी। जबकि दूसरी तरफ आकाश और उसका बेटा कुकू सुबह से अपनी गंदम की फसल काट रहे थे और फिर rano chidiya भी उनके पीछे भोजन लेकर आ जाती है।
मम्मा, मम्मा, मैंने पापा से ज्यादा गंदम काटी है। रानो, अब तुम्हारा बेटा बड़ा हो गया है, अब हमें काहे की फिक्र।
वो सब बहुत खुश थे और वो अपना काम बहुत खुशी-खुशी कर रहे थे। वो भोजन खाते हैं और फिर से गंदम की कटाई शुरू कर देते हैं।
गोरी, बस करो, अब चलो, हमें वापस भी जाना है।
कालू जी, कभी हमें एंजॉय ना करने दिया करो।
पापा, बस थोड़ी देर रुक जाएं, मुझे बहुत मजा आ रहा है। तुम दोनों चलते हो तो ठीक है, नहीं तो मैं अकेला ही चला जाता हूँ।
अच्छा बाबा अच्छा, इतना गुस्सा क्यों कर रहे हो? चलो, अब तक तो मेरे जीजा जी भी आगे होंगे अपनी गंदम काटने वाली मशीन लेकर। और फिर वो अपनी बहन की तरफ चले जाते हैं जिसका घर भी पास में ही था। दीदी, क्या आगे जीजा जी मशीन लेकर?
गोरी, तुम्हारे जीजा जी का फोन आया है कि वो तो मशीन को ठीक करवाकर पहाड़ों वाले जंगल चला गया है और इस बार वो उसी जंगल में गंदम काटेगा। बस यही सुनाना बाकी था, अब समय जाया ना करो, चलो और सुबह से हम सब मिलकर गंदम काटेंगे।
दीदी, मुझे तो पहले ही पता था जीजा जी कभी मेरा काम नहीं करेंगे। अच्छी भली अनसल्यूट करवा दी मेरी आपने कालू जी के सामने। चल भी कालू चलें, आए थे मेला तो देख लिया। और फिर वो सब वापस हो लेते हैं। और फिर शाम हो जाती है। rano chidiya और उसका पति अपनी गंदम इकट्ठी करते हैं और उनके गांठे बनाते हैं।
हम कल तक अपनी सारी फसल समेट लेंगे
और फिर अपने काम से फारिग होकर हम जाएंगे दूसरे जंगल मेला देखने।
मेला, फिर तो मम्मा बहुत मजा आने वाला है। मैं कल पापा के साथ जल्दी कटाई पर आ जाऊंगा और हम सब मिलकर जल्द काम कर लेंगे।
अपनी गंदम के गांठे बनाने के बाद वो सारा परिवार अपने घर वापस चला जाता है।
गोरी, देख लो, rano chidiya ने अपनी आधी से ज्यादा फसल काट ली है और वो कल तक अपनी सारी फसल काट लेंगे।
कालू जी, मेरे सामने रानो की तारीफें ना किया करो, मुझे तो वो जरा अच्छी नहीं लगती। ना वो इतने काम करे और ना तुम मुझे हर समय उसके ताने दिया करो।
अगले रोज कुकू और उसका पापा फिर से अपनी फसल की कटाई शुरू करते हैं।
गोरी, सब पक्षी अपनी अपनी फसल काट रहे हैं, केवल एक हमारी ही गंदम अभी तक खेत में ऐसे ही खड़ी है। मेरी मानो तो हम सब मिलकर कटाई शुरू कर देते हैं।
जाओ और काट लो जाकर, मेरे तो पंख खराब हो जाएंगे अगर मैंने गंदम काटी तो।
जग्गू, कुकू तुमसे छोटा है और वो अपने मम्मा पापा के साथ पूरा काम करवाता है, और एक तुम हो, किसी भी काम को पंख नहीं लगाते। मम्मा मम्मा, पापा फिर घूर कर देख रहे हैं।
ऐसे हमें घूरने की कोई जरूरत नहीं है, जाओ और अपना काम करो। और फिर कालू खामोशी से वहां से चला जाता है। वो सीधा दूसरे जंगल जाता है। उसके मन में विचार था कि वो अकेला ही अपनी फसल की कटाई शुरू कर देगा, इसलिए वो नई दरंती लेने जाता है।
पक्षी, मुझे एक अच्छी सी तेज दरंती दे दो, मैंने अपनी फसल की कटाई शुरू करना है। परंतु मेरे पास तो दरंती खत्म हो गई है और सब पक्षियों ने अपनी गंदम काट ली है। क्या तुम्हारी फसल अभी तक खड़ी है? बस इस बार मैं अभी तक काट नहीं पाया अपनी फसल।
और फिर कालू नाराज होकर वापस चला जाता है। कुकू, उसका पापा और rano chidiya अपनी गंदम लेकर अपने घर पहुंच चुके थे। अब हमारी साल भर की चिंता खत्म हुई। वो ऐसे ही बातें कर रहे थे कि आसमान पर काली घटाएं छा जाती हैं और बादल जोर से गरजता है और साथ ही तेज बारिश शुरू हो जाती है। भगवान तेरा शुक्र है, हमारी फसल हमारे घर आ गई। दूसरी तरफ कालू की सारी गंदम बारिश में भीग रही थी। सबने अपनी अपनी फसल समेट ली थी। पूरे जंगल में केवल एक कालू और गोरी की फसल ही बारिश के पानी में डूब रही थी।
कालू जी, बारिश तो सच में आ गई। अगर पहले पता होता तो हम सब मिलकर अपनी फसल काट ही लेते।
लेकिन कालू खामोश था। उसकी नज़र तो बारिश में भीगती अपनी फसल पर थी। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि जो समय पर काम नहीं करता उसे बाद में पछताना ही पड़ता है।